आपको देख रहे हैं इंडियन टीवी न्यूज्स, मैं अमिक कुमार सीं, तासियर ली कुर्टर, आज के दिन ही 14 तारिख को कुलवावा में हमारे धीर जवान अतंकी हमले में सहीद हुए थे, सबसे पहले तुम्हें उन धीर जवानों को पहिन अन्यवाद करना चाहता हूँ हमारे बीच आए और हम और मेरे तमाम ये मित्र जो है भाई मित्र हम लोग आज जो सी आर्पीएफ के 40 जवान 14 भरबरी 2019 के दिन पुल्बामा में एक कायरोकुर हमला में सहीद हुए थे, उनको पहले तहे दिल से जुपके नमन करते हैं, उनकी बहादुरी को नमन करते हैं, साथी आज हम लोगों ने एक छोटा सापने जो हम लोग दोस्तियार हैं, सब लोगों ने मिलके एक आयोजन किया है, हम लोग का यही मोटो है इस आयोजन के माध्यम से जो हमको उनका स्राधान जली दे और साथी साथ हम आप देख रहे होंगे यहां पर तमाम छोटे साथिरंगा यात्राक माध्यम से बस यही एक बताना चाहते हैं, बच्चों में राष्ट प्रेम की भावना होनी चाहिए और एक डूटी भले ही कम खाए लेकिन वह उनको हम ज़रूर यह चीज़ सिखाए हैं अपने देश भक्ती की अमारे देश के लिए मेले क्रामती कारी सबनाजे देने के लिए हम लोग ने बच्चों के साथ और हमारे से युगा भाई है, मित्र है, समाज के लभी लगके हैं, सभी नमील करके एक मार्च निकाला है कंडल मार्च, कंडल मार्च के द्वारा सभी लोगों में राष्ट प्रेंग की वार्ना को जायने का काम हम लोग कर रहे हैं और ताकि जह हैं समाज के बच्चे हैं और जो भी लोग है समय राष्ट प्रविश भाना जावित हो और हमारा अदीश अनंत उचाईयों तक जो है आगे बरें इसके लिए हम इंडियन टेवी नीज का बहुत बहुत आरारी हैं कि इस चीज़ को जहार मीडिया में मीडिया के माध्यम से सभी लोग को पहचाने का काम कर रहे हैं तो लोगन बोलना चाहते हैं सौर्य दक्षन युद्धे बलिदान परमो धर्मा यह जब यूरी जब सर्जिकर स्टाइक देखें हुझे इसमें जब जब जवान सहीद हो जाते हैं तुसमें जवान की एक जवान की थे एक बेटी थी वह यह सलोगन जो है बहुत जोस के साथ बोलती है सौर्य दक्षम युद्धे बलिदान परमो धर्मा सौर्य दक्षम युद्धे बलिदान परमो धर्मा सौर्य दक्षम युद्धे बलिदान परमो पुलवा में तो सभी बच्चे अपने अस्तर से सरधान जली सुमन अर्पित करने का काम किये हैं और इसी बीज में आपके क्या पर्चे है कि सबसे पहले तो जो सरकार अभी भारतिय जंता पर्टी की सरकार मोदी जी की सरकार है वो तो आपनकवादियों पर या जो टेरेरिष्ट आर्रिष्ट को वे डिया जाना चाहिए मार्मी का अपना विंग होता है उनके पास будут आर्मी में हैं air force से ने विए अपना intelligence होता है उनका सारा कुछ अपना system होता है तो सरकार को उसमें अरंगा नहीं डालना चाहिए जैसे हम कस्मीर में वीडियो आते तो जो हमारे रक्षा के लिए खरें हैं उनके लिए तो बहुत ही मतलब उनको सरम आनी चाहिए इस चीज के लिए लेकिन अगर कोई मानने के लिए तैयार नहीं है सुधरने के लिए थैयार नहीं है अगर कोई नमक हराम बैठा हमारे देश में तो उसको उसको नमक हलाली उसके लिए आर्मी को देना चाहिए फिरी हैं मुझे फुरा विश्वास है अपने देश के आर्मी पे जो उनको वह अच्छे से सबक सिखाएंगे और साथी साथ यह ज आर्मी को फ्री हंड देना चाहिए जहां एक और प्रस्थ नहीं है सहीद के परिवारों के लिए सरकार को क्या करना चाहिए आपका बहुत अच्छा है मैं इस पर बोलना चाही रहा था आपने में से पूछ लिया सहीद कोई भी होते हैं हमारे देश को सब को बुरा लगता है बस यह एक काग जो में होता है हमने सहीद को यह दिया सहीद के परिवार वालों के यह दिया उतना कुछ मिलता नहीं है मैं नगोदे बिद्याले से पढ़ा हूँ हमारे साथ एक बीर जवान सहीद के एक बेटी हमा साजिन्दगी एक आर्मी के परिबार वालों को भले हमें देश का हमें भले महंगाई हम 200 रुपे पेट्रोल खरीद लेंगे लेकिन हमारे देश के जो जवान है उनके परिबार वालों का ऐसा सुविधा देना चाहिए जो अगर जो बॉर्डर पे जवान खरा है उसको गोली में एक मिनट भी संकोच नहों यह भी न सोचना परे मेरे बुढ़े माबाप है मेरी नई पतनी है मेरे छोटे-छोटे बच्चे हैं उनका क्या होगा मेरे जाने के बार इसका सरकार को पूरी वेवस्था करने चाहिए सरकार तो घोसना करती हम यह देंगे सहीदों को वह दे अगर वो कमजोर पर गए अगर उनके दिल में अगर जो मुझे विश्वास हमारे आर्मी कभी कमजोर नहीं परेंगे लेकिन अगर उनके अंदर थोड़ा सा भी आ गया तो यह हमारे देख के लिए दुरभाग होगा और यह बहुत ही दुरभाग पूर्ण बात है जो हमारे देख के आर्मी के जो घरवाले होते हैं उनको अच्छे से सुविधा नहीं मिलती है इस चीज़ पर सरकार को विशेस ध्यान देना चाहिए